Hey viewers, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सुपर टेस्टी यमी सी dal makhani recipe. तो dal makhani तो आप सब जानते हैं कि ये कितनी पॉपुलर डिश होती है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी होती है। तो यहाँ पर मैं आपको रेसिपी बताने जा रही हूँ, बट अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे आप जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। Okay friends, let's get started and check out the recipe. तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने 1 cup black urad dal and 1/3 cup kidney beans यानी कि rajma लिया हुआ है। इनको मैंने अच्छे से वॉश करके ओवरनाइट सोक करके रखा था। नेक्स्ट मॉर्निंग मैंने इसे प्रेशर कुकर में ऐड करके एक प्रेशर आने तक उसको 15 मिनट्स तक लो फ्लेम पे कुक किया है। तो यहाँ मैं उसकी ग्रेवी रेडी कर रही हूँ। 2 टेबल स्पून oil में मैंने 2 finely chopped onions ऐड की हैं और जब वो onions हमारी गोल्डन ब्राउन हो गई हैं तो मैंने उसमें 1 teaspoon ginger paste and 1 teaspoon garlic paste add करके उसे 2 मिनट्स तक लो फ्लेम पे सौते किया है। तो 2 मिनट्स तक सौते करने के बाद मैंने इसमें 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरा powder and half teaspoon garam masala powder add करके इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। एंड मिक्स करने के बाद मैंने इसे इसमें थोड़ा सा वाटर भी ऐड किया है और अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैंने 2 tomatoes की प्यूरी रेडी करके रखी थी, मैंने उसमें भी ये भी ऐड कर दिया है। ये सारी चीज़ें, सारे ingredients ऐड करने के बाद मैं इसे लो फ्लेम पे जब तक इसे कुक करूँगी जब तक कि इसकी जो मसालों की जो रॉ स्मेल होती है वो रिमूव ना हो जाए। यहाँ पे salt आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए हमारा जो मसाला है वो भुन रहा है और जब तक हमारा मसाला अच्छे से भुन नहीं जाता आप इसमें दाल ऐड नहीं करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये जो मसाला है, जो ग्रेवी है dal makhani की, वो अच्छे से भुन चुकी है और यहाँ पे हमारी जो ये दाल है वो भी टेंडर हो गई है। अब मैंने मसाले में दाल को ऐड कर दिया है और मैंने वाटर को अपनी कंसिस्टेंसी के अकॉर्डिंग रखी है, जितना आप चाहते हैं उतना आप रख लें। 5 मिनट्स तक कुक करने के बाद मैंने उसमें 3 बड़े चम्मच क्रीम के डाले हैं एंड उसके बाद क्रीम ऐड करने के बाद मैंने इसे लो फ्लेम पे अगेन 3 से 4 मिनट तक कुक करना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने dal makhani को मलाई क्रीम के साथ कुक कर लिया है एंड यहाँ पे मैं इसके लिए तड़का रेडी कर रही हूँ। तो एक पैन में मैंने 30 ग्राम्स butter लिया है और जब ये butter हमारा मेल्ट हो जाएगा तो मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है एंड हाफ टी स्पून kashmiri lal mirch ऐड करना है। ये हमारा तड़का रेडी हो गया। तो अब मुझे जो हमारी dal makhani है ये तड़का मैंने उसमें पोर आउट कर देना है और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे।
तो जब हम आप इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो अब मैं इसमें फ्रेश coriander लीफ से इसको गार्निश कर दूँगी एंड मैं इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लूँगी। तो ये देखिए हमारी Dal Makhani रेडी हो चुकी है। मैंने उस, उसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है एंड आप इसे अगेन आप इसे स्प्लिट green chillies से एंड क्रीम से इसे गार्निश करके गर्मा गर्म रोटी के साथ, बटर नान के साथ आप इसको।